हेलो दोस्तों, स्वागत है आप सभी लोगों का राजस्थान एकेडमी पर। मैं प्रवीण सिंह आप सभी लोगों के साथ में, जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, लगातार सीईटी एग्जाम, ldc छात्रावास अधीक्षक एग्जाम के लिए science की क्लासेस और मैथमेटिक्स की क्लासेस डेली लेकर के आ रहा हूं आठ बजे और नौ बजे। मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोगों ने होली को बहुत ही अच्छे तरीके से मनाया होगा और आप लोगों ने जो है रंगों के त्यौहार को विभिन्न प्रकार के रंगों से मनाया और उसी प्रकार से मैं चाहूंगा कि आपके जीवन में भी रंग बिरंगे रंग जो है हमेशा ही भरे रहे और आप इसी प्रकार से हर एक त्यौहार को खुशी के साथ में मना सकें। और चलिए, मुझे उम्मीद है कि आप सभी लोग जो है अब पढ़ाई के मूड में आ चुके होंगे, आप सभी लोग स्वस्थ होंगे, मस्त होंगे और पढ़ाई में पुनः जो है एक बार व्यस्त होना शुरू कर दीजिए। चलिए, तो अब हम जो है आज अपने टॉपिक को शुरू करते हैं और थोड़ी सी हम जो है पहले जो पीछे पढ़ चुके हैं उसको लेकर के थोड़ी सी भूमिका बांध लेते हैं कि हाँ, हमने आखिर पढ़ा क्या था, हमने आखिर छोड़ा क्या था, क्योंकि आधे विद्यार्थी जो है कलर के अंदर अभी भी खेल रहे होंगे या आधों के चेहरे से अभी गुलाल का रंग नहीं उतरा होगा। तो चलिए अब एक बार जो है मैं पीछे से बता देता हूं कि हम पढ़ क्या रहे हैं आखिर बेटा, है ना। तो मेरे प्यारे दोस्त, मेरे प्यारे छोटे भाई, हम बेसिकली पढ़ रहे थे आनुवांशिकी के बारे में और आनुवांशिकी के अंदर सबसे पहला टॉपिक दे रखा है कि आनुवांशिकी से संबंधित शब्दावलियां। आनुवांशिकी से संबंधित जो शब्दावलियां हैं उसके अंदर सबसे पहले अपन ने बात करी थी जीन की। तो जीन जो है वह एक कारक होता है जो लक्षणों को नियंत्रित करता है और इसी कारक को आगे जाकर के जोहानसन नामक वैज्ञानिक ने नाम दिया जीन और इसे कारक कहा था हमारे महान वैज्ञानिक ग्रेगर जॉन मेंडल, जिनके बारे में अपन आज बात करने वाले हैं। इसके बाद में नेक्स्ट आता है युग्म विकल्पी यानी कि एलील। तो जो किसी भी एक लक्षण को आपके नियंत्रित करने वाले जो जीन होते हैं वो अगर दो विकल्प में आपके सामने उपस्थित हो तो फिर हम उन्हें क्या कहते हैं, तो उन्हें कहा जाता है आपके युग्म विकल्पी एलील। ठीक है, समयुग्मजी का मतलब है जब दोनों के दोनों जीन एक समान के हो, किसके अंदर, युग्म विकल्पी के अंदर, तो उसे अपन कहते हैं अपना क्या, समयुग्मजी। और अगर दोनों अलग अलग जीन है तो हम उसे कहते हैं विषम युग्मजी। लक्षण प्रारूप का मतलब है कि जो आपके बाहर की ओर संजीव, जो भी आपका सजीव जीव है उसके बाहर की ओर दिखने वाले जो लक्षण होते हैं उन्हें अपन लक्षण प्रारूप कहते हैं, और जो उसके जीन पर आधारित लक्षण होते हैं वो जीन प्रारूप कहलाते हैं।
प्रभावी लक्षण का मतलब है कि F1 पीढ़ी के अंदर जो लक्षण अपने आप को दूसरे लक्षण को दबाते हुए रिप्रेजेंट कर पाता है, जो अपने आप को आगे अभिव्यक्त कर पाता है, उसी लक्षण को हम कहते हैं प्रभावी लक्षण, डोमिनेंट फैक्टर। ठीक है, इसके बाद में बात करी थी अप्रभावी लक्षण की, तो वो लक्षण जो अपने आप को F1 पीढ़ी में अभिव्यक्त नहीं कर पाता है। एक संकर संकरण का मतलब है जब हम एक ही लक्षण की वंशागति को आगे से अध्ययन करते हैं तो उसे कहा जाता है आपका एक संकर लक्ष्य संकरण। और द्विसंकर संकरण का मतलब है जब दो लक्षणों की वंशागति का अध्ययन किया जाए। त्रिसंकर संकरण का मतलब है जब हम तीन लक्षणों की वंशागति का अध्ययन करते हैं। और बहुसंकर संकरण का मतलब है जब हम एक साथ एक नहीं, दो नहीं, तीन नहीं, तीन से भी ज्यादा लक्षणों की वंशागति का अध्ययन करते हैं, तब हम उसे कहते हैं बहुसंकर संकरण। इसके बाद में परिसंकरण, परिसरण, परि, परीक्षण संकर यानी कि टेस्ट संकरण, ठीक है, क्योंकि इसमें भी क्या है, श श अलग अलग प्रकार के हैं, तो परीक्षण संकरण, ठीक है, टेस्ट संकर, जिसमें अपन क्या करते हैं, तो हम क्या करेंगे कि F1 पीढ़ी का जो हमने आपके संकरण लिया है उसमें जो आपका टेस्ट करने के लिए आपने जनक के साथ में जो आप टेस्ट कर रहे हैं उसे अपन कहते हैं परीक्षण संकरण। संकर पूर्वज या पश्च संकरण का मतलब है कि पहले माता पिता लिए, उससे बच्चा जन्म किया, फिर बच्चे के जो है क्रॉस करवा करके माता पिता से अपन क्रॉस करवाते हैं, यानी उल्टा करते हैं, ठीक है। इसके बाद में अपन ने बात करी अपने नेक्स्ट व्युत्क्रम संकरण की, तो जिसके अंदर एक बार मादा को लिया जाता है, एक बार नर के लक्षण को, फिर उल्टा कर दिया जाता है, नर और मादा को क्रॉस। फिर ये आपको बता ही दिया डेफिनेशन। इसके बाद जनक पीढ़ी, तो जनक पीढ़ी यानी कि जिस पीढ़ी से जो है आगे की संतानें उत्पन्न हो रही है वो जनक पीढ़ी कहलाती है। F1 पीढ़ी का मतलब है जनक पीढ़ी के जस्ट बाद में आने वाली जो संतति होती है उसे F1 पीढ़ी कहा जाता है। और F1 पीढ़ी के भी जब संकरण करवाया जाता है तो F2 पीढ़ी आती है, यानी थर्ड पीढ़ी अपन कह सकते हैं। इसके बाद में अपन ने बात करी एक संकर अनुपात, यानी जब एक संकर संकरण करवाने से जो हमारे अलग-अलग अपने पास में संतति आएगी, उन संततियों के जीन का जो अनुपात होगा उसे कहते हैं एक संकर अनुपात। द्विसंकर अनुपात मतलब कि द्विसंकर संकरण से प्राप्त अनुपात। और जीनोम का मतलब है कि जो गुणसूत्र होते हैं, क्रोमोसोम्स होते हैं, उनके अंदर पाए जाने वाले जो पदार्थ होते हैं उन्हें कहा जाता है। इसके बाद में आ जाता है सहलग्नता यानी कि लिंकेज। तो जब आपके दो विभिन्न लक्षण वाले एक ही गुणसूत्र पर जो है जीन आधारित हो जाते हैं और वो दोनों जीन जब स्वतंत्र रूप से जो है विकसित नहीं हो सकते या स्वतंत्र नहीं हो सकते हैं और साथ ही साथ आगे बढ़ते हैं, तो ऐसी घटना को मॉर्गन ने कहा था सहलग्नता। और जो सहलग्नता है वो मेंडल के नियमों का एक अपवाद भी है।
इसके बाद अपन ने बात करी थी प्लाज्मा जीन की, तो गुणसूत्र के बाहर के जो जीन है यदि वो कोशिका द्रव्य के कोशिकांगों में होते हैं तो उन्हें प्लाज्मा जीन कहा जाता है। और ट्रांसक्रिप्शन का मतलब है डीएनए से आरएनए के संश्लेषण को जो है अपन क्या कहते हैं, ट्रांसक्रिप्शन। ट्रांसलेशन का मतलब है प्रोटीन बनने की जो अंतिम स्टेप है उसी को अपन क्या कहते हैं, ट्रांसलेशन कहते हैं। और फिर आता है आनुवांशिकी, तो माता पिता से संतान के अंदर कौन सा लक्षण जाएगा, किस नियम के तहत जाएगा, कितना जाएगा, इसके बारे में पूरी स्टडी करना ही आनुवांशिकी कहलाता है। और जेनेटिक्स जो शब्द है वो हमारे सामने सबसे पहले 1905 के अंदर दिया था डब्ल्यू वॉटसन नामक वैज्ञानिक ने। एक बात और बता दूं कि कई बार जो है हमारे पास में वैज्ञानिकों के नाम ब की जगह व वर्ड यूज हो सकता है, कहीं पर स की जगह छ वर्ड यूज हो सकता है, तो उसमें आप कंफ्यूज नहीं होवे। जैसे कि देखो मैंने लिखवाया है डब्ल्यू वाटसन, जबकि कहीं कहीं पर बुक पर इसका नाम ही क्या मिलेगा, डब्ल्यू बैटसन भी मिलता है, बैटसन, ठीक है। अब वाटसन और बैटसन क्यों सर? तो ये क्या होता है बेसिकली कि वैज्ञानिकों का नाम है। अब ये वैज्ञानिक हो सकता है जर्मन के हो, तो वहां पर जो है कोई वर्ड को लेकर के थोड़ी सी जो है अपने प्रोनाउंसिएशन के अंदर इंडिया में अलग चलती है, अमेरिका की इंग्लिश अलग है, ब्रिटिश इंग्लिश अलग है, और साथ ही साथ जापान, जर्मनी, चाइना, वहां पर भी अलग अलग वर्ड होते हैं। तो वैज्ञानिकों के नाम में थोड़ा बहुत जो है आप वेरिएशन हो सकता है, तो डरना नहीं है। अगर कहीं पर व की जगह ब दिख रहा है, आपको तो बस ये देखना है कि क्या उसका जो उच्चारण करने पर आपको भाव एक जैसा ही दिख रहा है या नहीं। जैसे वाटसन है और बैटसन है, तो हमें एक ही जैसे लग रहा है, टटसन टसन आ रहे हैं, तो वो सही करके आ सकते हो आप, ठीक है ना। ऐसे डरना नहीं कि नहीं वाटसन ही है तो वाटसन ही वर्ड मिलेगा, नहीं, ऐसा जरूरी नहीं है। कई बार एग्जामिनर जो है इस चीज को बता चुके हैं पहले भी। एक जीन एक सिद्धांत जो है वो ये कहता है कि एक जीन के द्वारा एक ही एंजाइम का संश्लेषण होगा। ये आपका सिद्धांत जो है हमारे को बीडल और टेटम नामक वैज्ञानिक ने दिया था, ठीक है। और कब दिया था, अब देखो बीडल है, इसकी जगह वीडल नाम भी मिल सकता है, तो वो वीडल और टेटम एक ही बात है। अब 1948 के अंदर जब भारत देश आजाद हुआ तब, ठीक है। अब हम आते हैं फाइनली आज के हमारे लेक्चर के ऊपर, और आज का हमारा जो नेक्स्ट टॉपिक है वो है मेंडल के आनुवांशिकता के नियम। तो ग्रेगर जॉन मेंडल नामक जो वैज्ञानिक है उन्होंने ही आनुवांशिकता के अंदर बहुत ज्यादा स्टडी करी है, या हम ये कह सकते हैं कि आनुवांशिकता का जो जनक है वो ग्रेगर जॉन मेंडल को ही कहा जाता है। इन्होंने जो है इसके ऊपर काफी अच्छी स्टडी करी थी और हम उस स्टडी को ही पूरा पढ़ने वाले हैं। देखिए सबसे पहले इनका पूरा नाम पता होना चाहिए, तो मेंडल का पूरा नाम है ग्रेगर जॉन मेंडल, ठीक है। इनका जन्म वगैरह सब, क्योंकि आजकल जो है वैज्ञानिकों पर भी कई बार एग्जाम में क्वेश्चन आ चुके हैं, तो ग्रेगर जॉन मेंडल, ये इनका पूरा नाम था। इनका जो पूरा अस्तित्व है वो 1822 से लेकर के अठारह तक है। कब तक है? अठारह सौ चौरासी, एटी फोर तक है। क्लियर। इसके बाद में इनको जो है आनुवांशिकी का जनक कहा जाता है। क्या कहा जाता है? आनुवंशिकी का जनक। ठीक है, अब जनक की जगह हो सकता है कई बार जो है पिता वर्ड भी मिले, कई बार आविष्कारक भी मिलता है। तो आनुवांशिकी का जनक या पिता जो है किसे कहते हैं? फादर ऑफ जेनेटिक्स किसे कहा जाता है? ग्रेगर जॉन मेंडल नामक वैज्ञानिक को कहा जाता है। क्लियर। अब ये जो है बेसिकली कोई वैज्ञानिक नहीं थे, ये कोई बड़े साइंटिस्ट ऐसा कार्य नहीं करते थे। ये तो एक केवल और केवल जो चर्च होती है उस चर्च का जो गार्डन था, उद्यान था, वहां पर कार्य करते थे। ठीक है, लेकिन वहीं पर रहते रहते कहते हैं ना कि कुछ व्यक्ति जो है अपने कार्य से कार्य रखते हैं, या ये कहते हैं कि खुदा भी जो है, भगवान भी जो है, अगर कोई शिद्दत से किसी चीज को अपने दिमाग में रखता हो तो उसे मिला ही देता है। अब ये जो है अपने ख्वाब तो बहुत बड़े थे, लेकिन ये चर्च के अंदर केवल एक गार्डन का कार्य देखते थे, गार्डन को साफ करना वगैरह ऐसा पादरी टाइप का काम करते थे। लेकिन इनके मन में एक जिज्ञासा थी कि यार ये चीज ऐसे क्यों हो रही है, और इन्होंने जो है उसी गार्डन के अंदर रहते रहते एक मटर का जो पौधा था उस मटर के पौधे के ऊपर जो है रिसर्च करना शुरू कर दिया। उसका पूरा का पूरा स्टडी करने लगे कि अच्छा ये ऐसे हो रहा है, ये ऐसे हो रहा है, ये क्यों हो रहा है, कैसे हो रहा है, इसके बारे में। तो इन्होंने कौन सा पौधा उठाया था बेसिकली, तो इन्होंने मटर के पौधे को उठाया था। अब मटर के पौधे का वैज्ञानिक नाम कई बार आ चुका है, कई बार यह भी आ चुका है कि मेंडल द्वारा कौन से पादप का जो है आनुवांशिकी के लिए अध्ययन किया गया, और वहां पर मटर नाम नहीं देखेंगे, मटर का वैज्ञानिक नाम भी दिया जाता है। तो आप इसका वैज्ञानिक नाम लिखेंगे पाइसम सैटाइवम, पाइसम सैटाइवम। ठीक है, इतना याद रख लेना। तो मटर का वैज्ञानिक नाम है पाइसम सैटाइवम, और ये जो मटर है इसी के ऊपर इन्होंने स्टडी करी थी। कितने वर्षों तक? तो बेसिकली इन्होंने सात वर्षों तक प्रयोग किए थे। कितने? सात वर्षों तक प्रयोग, सात वर्षों तक जो है इन्होंने इस मटर के उद्यान या मटर के पौधे पर जो है प्रयोग किए थे। कब से कब तक? तो अठारह सौ छप्पन से लेकर के तिरसठ तक। ये ईयर भी याद रखें क्योंकि कई बार जो है एक आध क्वेश्चन ऐसे ईयर पर आधारित पूछा गया है। तो इन्होंने सात वर्षों तक जो है संकरण करवाया, किसका? मटर का। ठीक है, अब प्रयोग की जगह आप ऐसा करो संकरण लिख लो। इन्होंने क्या करवाया था? संकरण करवाया था।
और उसकी पूरी स्टडी करी थी। इसके बाद में जब इन्होंने संकरण वगैरह करवाया, फिर इन्होंने जो भाई अब संकरण करवाया है, प्रयोग किए हैं, तो उनके निष्कर्ष को निकाला और इन्होंने जो इसका निष्कर्ष था, इसका निष्कर्ष निष्कर्ष 1865 के अंदर, कब? 1865 के अंदर, यानी 1863 तक इन्होंने रिसर्च करी। उसके बाद दो साल के बाद में 1865 में इन्होंने एक ब्रून सोसाइटी लिखेंगे। ये सभी चीजें आपसे पूछी जा सकती है और कई चीजें ऐसी है जो आपसे पूछी भी गई है कि Brun society of natural, Brun society of natural history, क्या? नेचुरल हिस्ट्री। अब इसमें कंफ्यूजन ये होता है कि ये वैज्ञानिक तो है आनुवांशिकी से संबंधित बात करने वाला, यानी बॉटनी या जूलॉजी का वैज्ञानिक, और फिर ये आखिर में हिस्ट्री क्यों नाम था? तो इनकी पुस्तक का नाम ही ये था कि Brun society of natural history, यानी कि जो नेचुरल है, प्राकृतिक प्रकृति है, उसके उसके हिस्ट्री के रिलेटेड जो है इन्होंने बताया है उसके अंदर, ठीक है। तो इसमें कंफ्यूज मत होना। इसके समक्ष जो है अपना क्या करा था, शोध पत्र जो था वो प्रस्तुत किया था। कब? तो 1865 में इन्होंने जो है ये जो भी निष्कर्षण किया था इसका निष्कर्ष लेकर के 1865 में Brun society of natural history के समक्ष जो है शोध पत्र अपने प्रस्तुत किए थे, ठीक है। चलिए इसके बाद में आगे बात करते हैं तो नेक्स्ट ईयर 1866 के अंदर, 1866 के अंदर आप लिखेंगे अब आगे 1866 में, कब? जस्ट इसके एक साल बाद में 1866 में जो भी इन्होंने प्रयोग किए थे, इन प्रयोगों को सोसाइटी जो होती है इसकी वार्षिकी में, यानी जो इसका ईयरली एक जैसे अपने आता है ना भाई, तो दो मंथ की मैगजीन आती है, ये छह महीने की मैगजीन आती है, ऐसे ईयरली जो मैगजीन आती थी उस मैगजीन के अंदर पादप संकरण पर प्रयोग, पादप संकरण पर प्रयोग नामक शीर्षक के साथ में जो है इसको प्रकाशित किया गया था। तो आप लिखेंगे 1866 में पादप संकरण, क्या? पादप संकरण लिखेंगे, पादप संकरण पर प्रयोग, पर प्रयोग, ठीक है, शीर्षक से, शीर्षक से प्रकाशित।
क्लियर? ये चीज आपको याद रखनी है कि 1866 के अंदर पादप संकरण का प्रयोग या पादप संस्करण, संकरण पर प्रयोग नामक शीर्षक से जो है इनका पूरा का पूरा जो शोध पत्र था उसे प्रकाशित किया गया। अब देखिए आगे बात करते हैं तो मेंडल के द्वारा जो है उद्यान मटर पर किए गए इन प्रयोगों से जो भी हमें परिणाम मिले थे उन परिणाम के आधार पर जो आनुवांशिकी है, जो जेनेटिक्स है, उसके नियमों का अपन ने जो है प्रतिपादन किया था। इसीलिए आनुवांशिकी के अंदर जो भी आपके नियम दिए गए हैं उसे फिर आगे जाकर के मेंडलवाद भी कहा गया। क्या कहा गया? मेंडलवाद भी कहा गया। क्योंकि जैसे आप लोग जानते हैं कि भाई किसी का एरा चल रहा हो, जैसे देखो अब ये पूरा का पूरा स्टडी करी और इसके बारे में जब कोई नहीं जानता था तब इसके बारे में बताया है, तो ऑब्वियसली बात है कि उस व्यक्ति को तो विशेष एक सम्मान मिलेगा ही, इसीलिए मेंडलवाद के नाम से उस युग को भी जाना गया। ठीक है, चलिए तो यहाँ तक की चीजें लिख लीजिए। फिर अपन देखेंगे कि क्या इसके बारे में केवल और केवल मेंडल नामक वैज्ञानिक ही स्टडी कर रहे थे या और भी वैज्ञानिक स्टडी कर रहे थे, और अगर स्टडी कर रहे थे तो उन्हें जो है ये पूरा का पूरा प्रयोग करने में सफलता क्यों नहीं मिली और मेंडल को सफलता मिलने के पीछे क्या कारण थे। ये एग्जाम के अंदर कई बार इस पर आधारित क्वेश्चन आ चुका है कि निम्नलिखित में से कौन सा कारण है जो मेंडल की सफलता का कारण है, और इसमें फिर चार पांच ऑप्शन दे दिए जाते हैं, तो आप इसको करेंगे। फिर मैं आगे बात करता हूं, लिखिए फटाफट। चलिए तो जो है मैं आपको बता दूं कि अब इतना ज्यादा डिटेल में पढ़ना नहीं है, लेकिन केवल समझ लीजिए कि इसी समय पर कई वैज्ञानिक इसके बारे में रिसर्च कर रहे थे, लेकिन उनको जो क्या होता था, एक से ज्यादा कई बार लक्षणों पर डायरेक्ट जो है बहुसंकर संकरण पे चले जाते थे, तो उसकी वजह से भी इन्हें सफलता नहीं मिलती थी। कहीं ना कहीं जो है वो भी ऐसे पौधे को जो है चॉइस कर लेते थे जिस पौधे के अंदर जो है अपन स्टडी करें तो विशेष एक ऐसे जो है एक रूपता देखने को नहीं मिल रही थी, इस वजह से उन्हें सफलता नहीं मिली। लेकिन मेंडल नामक वैज्ञानिक को जो है सफलता मिल गई। तो अब मेंडल की सफलता के कारण आप लिख लीजिए, ठीक है, लिखेंगे मेंडल की, मेंडल की सफलता के कारण, मेंडल की सफलता के कारण। तो मेंडल की सफलता के क्या-क्या कारण हैं उनके बारे में बात करते हैं। अपने को दो तीन है जो याद रखने हैं, ऐसा नहीं है कि पूरी की पूरी उसकी जो है अपन केस स्टडी पढ़ने लग जाए या जो इन्होंने शोध पत्र जारी करवाया था वो बोलो कि मेरे को पढ़ा दो सर, कोई फायदा नहीं होने वाला है ना। चलो अब देखो पहला पॉइंट इसके अंदर आ जाता है कि मेंडल के द्वारा या मेंडल द्वारा एक समय पर, एक समय पर एक ही लक्षण लक्षण की वंशागति, लक्षण की वंशागति का अध्ययन करना, अध्ययन करना, ठीक है। तो मेंडल के द्वारा एक समय पर क्या किया गया कि एक ही कोई पर्टिकुलर लक्षण लिया उन्होंने और उसी लक्षण की जो वंशागति हो रही थी उसके बारे में इन्होंने अध्ययन किया। मतलब एक संकर संकरण को जो है इन्होंने अपनाया था। अब ये चीज आपके डेली जीवन में भी लागू होती है कि हम लोग भी क्या करते हैं, जब हमारे पास में दस-दस रास्ते होते हैं तो हम इस रास्ते की ओर भी भागते हैं, उस रास्ते को भी पकड़ते हैं, उस वैकेंसी को भी पकड़ते हैं, उसको भी पकड़ते हैं। जबकि हमें करना क्या चाहिए कि हमारे जीवन के अंदर हमें ये चीज हमेशा याद रखनी चाहिए कि अगर हम हमारे टारगेट के ऊपर फोकस्ड है, हम हमारे लक्ष्य के प्रति एकदम फोकस होकर के तैयारी करते हैं, तो हमारे जो बाकी का समय होता है, जो हम इधर उधर एनर्जी लगा रहे होते हैं, वो पूरी की पूरी एनर्जी एक जगह पर लगती है और उससे हमें सफलता मिलने में जो है बहुत ही ज्यादा बेनिफिट होता है। और उसका एक लाइव एग्जाम्पल आप देख सकते हैं कि मेंडल ने केवल एक चीज करी कि एक समय पर एक ही लक्षण की स्टडी करी, बाकी के लक्षण का क्या हो रहा है उन्होंने देखा ही नहीं। जबकि अन्य वैज्ञानिक उसी समय पर क्या कर रहे थे, सभी अच्छा ये हो रहा है इसको भी पकड़ लिया, अच्छा ये इधर जा रहा है इसको भी पकड़ लिया, अच्छा ये वैकेंसी पे है इसको भी फॉर्म भरो, अरे ये हुआ, अरे भाई सभी जगह दौड़ोगे तो कहां से सफलता मिलेगी। एक लक्ष्य रखो। हाँ, अगर उस एक लक्ष्य में समानता है, जैसे यहां पर अगर जो इन्होंने है एक लक्षण की बात करी, लेकिन उस लक्षण के साथ ही कोई वेरिएशन दिख रहा होता तो वो जरूर उसको लेकर के चलते, लेकिन ऐसा हुआ नहीं था। पर अपने जो है वैकेंसी में हो सकता है कि एक जैसा सिलेबस हो, जैसे ldc का सिलेबस और छात्रावास अधीक्षक का सिलेबस, science मैथ जीके सब कुछ सेम है, तो हम उन दोनों की तैयारी करें तो दिक्कत नहीं है। लेकिन हम लोग क्या करते हैं कि हम तैयारी तो कर रहे हैं ldc की और फॉर्म भर दिया और भी तीन चार वैकेंसी का, फिर उसकी वैकेंसी है उसकी तैयारी उसकी भी, ऐसे नहीं करना। देखो पहले, समझो पहले, फिर अपन जो है उस पर कार्य करेंगे तो सफलता निश्चित मिलेगी। अब देखो दूसरा इन्होंने क्या करा, दूसरा इनके सफलता का कारण था कि मेंडल ने अपने संकरण प्रयोगों के सभी आंकड़ों को जो है सावधानी पूर्वक एकदम ध्यान से कंसंट्रेट होकर के सांख्यिकी विश्लेषण भी किया। जैसा कि आप लोगों को भी कहा जाता है कि किसी भी एग्जाम की तैयारी कर रहे हो तो उसके जो पीवाईक्यूज है उनका एकदम अच्छे से स्टडी करिए। जब तक आप पीवाईक्यूज की एकदम अच्छे से स्टडी नहीं करेंगे आप जब तक अपने सिलेबस के एक एक छोटे से छोटे बिंदु की स्टडी नहीं करेंगे तब तक आपको सफलता मिलने में कहीं ना कहीं कठिनाई होगी, क्योंकि आपको रास्ता दिखेगा ही नहीं कि कौन से टॉपिक में कहां तक पढ़ना है, कौन सा टॉपिक पढ़ना है, ये भी समझ नहीं होगी। तो हमें क्या करना है कि मेंडल की सफलता के जो कारण है वही अपनी सफलता के कारण बनाने हैं। तो लिखेंगे नेक्स्ट कि मेंडल ने मेंडल ने अपने संकरण प्रयोग, अपने संकरण प्रयोगों संकरण प्रयोगों के आंकड़ों, ए आंकड़ी कर दिया मैंने, प्रयोगों के आंकड़ों का आंकड़ों का सावधानी पूर्वक सावधानी पूर्वक सावधानी पूर्वक सांख्यिकीय विश्लेषण किया। क्या किया? तो इन्होंने सांख्यिकीय विश्लेषण किया, यानी स्टैटिक्स की तरह एकदम बढ़िया तरीके सांख्यिकी सांख्यिकीय विश्लेषण, एनालाइज विश्लेषण किया। समझ में आ गई बात? तो देखिए अब बंदे के अंदर देखो कितना डेडिकेशन था, बंदा कितना अपने सपने को लेकर के जो है जागरूक था कि वो कहां एक गार्डन के अंदर, चर्च में जो गार्डन था उसमें काम करने वाला व्यक्ति था, उसने उसके बाद मटर के पौधे के ऊपर स्टडी करने की सोची। उसके बाद में इस बंदे ने बायोलॉजी का होकर के स्टैटिक्स के बारे में पढ़ा। जो science मैथ के स्टूडेंट होते हैं वो भी स्टैटिक्स को एक टफ सब्जेक्ट मानते हैं, कॉमर्स का विद्यार्थी भी स्टैटिक्स को टफ मानता है। वहां बायोलॉजी का विद्यार्थी जिसने मैथ्स तक जो है टेंथ तक पढ़ी होती है, लेकिन फिर भी इस बंदे के अंदर डेडिकेशन था अपनी सफलता को लेकर के, इसीलिए सांख्यिकी विश्लेषण तक किया, आंकड़ों का पूरा का पूरा स्टैटिक्स तरीके से जो है विश्लेषण करना सीखा। तो आपको भी अपनी सफलता के लिए मेहनत करनी होगी और जो चीज जरूरत पड़े वो चीज सीखिए, जो चीज पढ़नी पड़े वो पढ़िए और मेहनत करिए। आगे फिर नेक्स्ट था कि मेंडल ने मेंडल ने अपने प्रयोग के आधार पर, अपने प्रयोग के आधार पर, अपने प्रयोग के आधार पर क्या किया? तो अपने प्रयोग के लिए, सॉरी प्रयोग के आधार पर नहीं, प्रयोग के लिए, हाँ, मटर का जो पौधा चॉइस करा था। तो प्रयोग के लिए पादप का चुनाव जो किया इन्होंने, मतलब इन्होंने स्टडी करने से पहले भी जो है स्टडी करी कि कौन सा पादप मुझे लेना चाहिए। जैसे आपको भी जो है पढ़ने से पहले, फॉर्म भरने से पहले अगर आप जो है तैयारी करना चाहते हैं वैकेंसी की, तो पहले उसकी पूरी गहन स्टडी करिए, उसका सिलेबस क्या है, उसके लिए कौन कौन सी पुस्तकें चाहिए। अब पुस्तक चाहिए है तो वही पुस्तक लाने के बाद उसको पढ़ते रहिए। जैसे आपको जो है science और मैथ्स पढ़नी है, हमारे यूट्यूब चैनल पर आ गए, अब उसके बाद में पढ़ भी रहा है विद्यार्थी और फिर भी कमेंट कर रहा है इसके अलावा और क्या पढ़ना है। अरे भाई जब सिलेबस पूरा हो रहा है तो इसके बाद कुछ बचा ही नहीं है। तो इन्होंने भी क्या करा कि मेंडल ने अपने प्रयोग के लिए जो पादप का चॉइस किया था, क्या पाइसम सैटाइवम मटर, तो प्रयोग के लिए पादप का, पादप का चयन सावधानी पूर्वक किया, यानी पूरी स्टडी करके किया। तो पादप का चयन भी सावधानी पूर्वक किया। अब इन्होंने मटर के पौधे को ही क्यों चॉइस किया था? क्या मटर के अलावा और भी कोई पौधा था? मटर के अंदर ऐसी क्या विशेषताएं थी जिसकी वजह से इन्होंने मटर को ही चॉइस किया? ये क्वेश्चंस भी आते हैं और वो सब भी मैं पढ़ाने वाला हूं कि मटर के पौधे को चयन करने के कारण। ठीक है, अभी तो अपन ने केवल क्या पढ़ा है कि मेंडल की सफलता के क्या कारण है। अब मेंडल की सफलता के अंदर ये कारण है कि इन्होंने मटर के पौधे को चॉइस किया, तो मटर के पौधे को ही क्यों किया ये भी अपन पढ़ेंगे। ठीक है, चलिए तो एक बार जो है मेंडल की सफलता के कारण लिख लीजिए, फिर मैं जो है आगे बढ़ता हूं ताकि आप लोगों को ये सभी चीजें क्लियर हो जाएगी। ठीक है, चलिए तो देखिए दोस्तों, आज जो है मैं चाहता हूं कि यहीं तक अपनी क्लास को रखेंगे। अब अपन मिलेंगे अगली क्लास में, और अगली क्लास जो है निश्चित रूप से ही थोड़ी सी लंबी रहेगी, क्योंकि उसके अंदर हम जो है मटर के अंदर जो सात अलग-अलग लक्षण थे और वो सात लक्षणों में कौन प्रभावी था कौन अप्रभावी था, उन सभी के बारे में भी पढ़ना है। तो उसके लिए आप प्रिपेयर होकर के आइएगा और आपका होली का रंग जो है अब धीरे-धीरे प्लीज पूरा उतार दीजिए और अपनी सफलता का जो आपको रंग है वो लगाइए और सफलता प्राप्त करने की पूरी कोशिश कीजिए। बदल जाओ वक्त के साथ या फिर वक्त बदलना सीखो, इन मजबूरियों को मत कोसो, हर हाल में चलना सीखो, हर हाल में चलना सीखो। जय हिंद, जय भारत, धन्यवाद, धन्यवाद।